Ramayana की जब भी चर्चा होती है तो पुरुषोत्तम श्री राम, उनके प्यारे भक्त महाबली हनुमान और माता सीता के अपहरण करने के बाद लंकापति रावण और श्री राम के बीच हुए युद्ध के बारे में लोग बताते हैं। क्या आपको पता है वाल्मीकि रामायण के अलावा भी कई देशों में रामायण के अलग अलग संस्करण मौजूद हैं। ऐसी ही दो रामायण में रावण की बेटी का भी जिक्र किया गया है। इतना ही नहीं, रामायण के इन संस्करणों में रावण की बेटी को हनुमान जी से प्रेम होने के बारे में भी बताया गया है। रामकियन रामायण के अनुसार रावण की एक पत्नी नहीं बल्कि तीन पत्नियां थीं, जिनसे उन्हें सेवन पुत्र प्राप्त हुए थे। इनमें पहली पत्नी मंदोदरी से दो बेटे मेघनाद और अक्षय कुमार थे। वहीं दूसरी पत्नी धन्यमालिनी से अतिकाय और त्रिशिरा नाम के दो बेटे थे। तीसरी पत्नी से प्रहस्त, नरांतक और देवांतक नाम के तीन बेटे थे। क्या आपको पता है रावण की एक बेटी भी थी? रामकियन रामायण में बताया गया है कि सात बेटों के अलावा रावण की एक बेटी भी थी जिसका नाम सुवर्णमत्स्य था। माना जाता है कि सुवर्णमत्स्य देखने में बहुत सुंदर थी। उसे स्वर्ण जलपरी भी कहा जाता है। सुवर्ण मत्स्य का शरीर सोने की तरह दमकता था, इसीलिए उसको सुवर्णमच्छा भी कहा जाता है। इसका शाब्दिक अर्थ होता है सोने की मछली। अब क्योंकि ये रामायण थाईलैंड की है, इसीलिए थाईलैंड और कंबोडिया में सुनहरी मछली को पूजा जाता है। कहते हैं जब श्री राम को पता चला कि लंकापति रावण माता सीता का अपहरण कर समुद्र पार लंका ले गए हैं, तब श्री राम ने तय किया कि लंका पर विजय प्राप्त करने के लिए उन्हें समुद्र के उस पार जाना होगा। इतनी बड़ी वानर सेना के साथ अब समुद्र कैसे लांघा जाए, ये सोचने लगे। फिर कुछ समय बाद श्री राम ने समुद्र पार करने के लिए सेतु बनाने की जिम्मेदारी नल और नील को दिया। श्री राम के आदेश पर जब नल और नील लंका की सीमा तक जाने के लिए समुद्र पर सेतु बना रहे थे, तो रावण ने अपनी बेटी सुवर्ण मत्स्य को ही इस योजना को नाकाम करने का काम सौंपा। अपने पिता रावण की आज्ञा पाकर सुवर्णमछा ने वानर सेना की ओर से समुद्र में फेंके जाने वाले पत्थरों और चट्टानों को गायब करना शुरू कर दिया। उसने इस काम के लिए समुद्र में रहने वाले अपने पूरे दल की मदद ली। कहते हैं जब वानर सेना की ओर से डाले जाने वाले पत्थर गायब होने लगे तो हनुमान जी ने समुद्र में उतरकर देखा कि आखिर ये चट्टानें जा कहाँ रही हैं। उन्होंने देखा कि पानी के अंदर रहने वाले लोग पत्थर और चट्टानें उठाकर कहीं ले जा रहे हैं। उन्होंने उनका पीछा किया तो देखा कि एक मत्स्य कन्या उनको इस कार्य के लिए निर्देश दे रही है। कथा में कहा गया है कि सुवर्णमछा ने जैसे ही हनुमान जी को देखा, उन्हें हनुमान जी से प्रेम हो गया। हनुमान जी सुवर्णमछा के मन की स्थिति भांप गए। वो सुवर्णमछा को समुद्र तल पर ले गए और उनसे पूछा कि आप कौन हैं देवी, और क्यों इस तरह सेतु के निर्माण होने में बाधा डाल रही हैं।
सुवर्णमछा ने बताया कि वह रावण की बेटी है और मेरे पिता ने ही मुझे आदेश दिया है कि किसी भी तरह सेतु के निर्माण कार्य को रोकना है। उनकी बात सुनकर हनुमान जी ने उसे समझाया है कि रावण उनके प्रभु श्री राम की पत्नी माता सीता का अपहरण कर लंका ले गए हैं। श्री राम ने रावण को समझाने के लिए अंगद को भी भेजा ताकि उन्हें अपनी गलती का एहसास हो सके, लेकिन आपके पिता रावण को अपने बल पर घमंड हो गया है, इसलिए उन्हें अपनी गलती का एहसास नहीं हो रहा है। हनुमान जी की बात सुनकर सुवर्णमछा दुविधा में पड़ गई। सोचने लगी अपने पिता का साथ दें या प्रभु श्री राम का। हनुमान जी उनकी दुविधा को जान गए और उन्हें समझाते हुए कहने लगे, रावण गलत कार्य कर रहा है और इसके लिए उसे सजा मिलनी जरूरी है। हनुमान जी के समझाने पर सुवर्णमछा ने सभी चट्टानों को लौटा दिया और राम सेतु के निर्माण का कार्य पूरा हुआ। सेतु निर्माण के बाद जब सुवर्णमछा ने हनुमान जी से अपनी प्रेम भावना के बारे में बताया तो हनुमान जी ने उनसे कहा, देवी, मैं सिर्फ अपने प्रभु श्री राम की भक्ति में ही लीन होना चाहता हूँ। ये सुनकर सुवर्णमछा वापस अपने नगर की ओर लौट गई। दर्शकों, कैसी लगी आपको ये जानकारी हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और सभी के साथ शेयर करें। ऐसी और भी जानकारी सुनने के लिए अभी सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को।